आज के इस सेशन में हम ये दो इंपॉर्टेंट पार्ट्स करने वाले हैं। ये देख लीजिए, एक ये है और ये हमारा दूसरा पार्ट है, ठीक है। तो यहाँ पर आप अगर देखेंगे ये टोटल हिस्ट्री है इस पार्ट की और ये हमारे दूसरे पार्ट की हिस्ट्री है, ठीक है। तो चलिए इस पार्ट को हम आज इन दोनों पार्ट्स को इस सेशन में हम कंप्लीट करेंगे। स्टार्ट करने से पहले अगर आपने Digital CADD Solutions को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें, और अगर आप कंप्लीट कोर्स करना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में जाकर लिंक चेक कर लें, वेबसाइट में आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। हमारा इंस्टीट्यूट एमएसएमई रजिस्टर्ड है। मैंने पिछले 10 सालों में हजारों स्टूडेंट्स और प्रोफेशनल्स को ट्रेनिंग दिया है, कई सेमिनार्स और ट्रेनिंग सेशंस लिए हैं, इसलिए जो भी कोर्स आपको मिलेगा वो कम्प्लीटली इंडस्ट्रियल ओरिएंटेड होगा, यानी कंपनी में जो एग्जैक्टली लगता है वो सारी चीजें आपको मिलेंगी। कोर्स कंप्लीट होने पर आपको सर्टिफिकेट्स भी मिलेगा, ऑटोकैड का हो, कैटिया का हो, सॉलिड वर्क का हो, NX का हो, जो दुनिया भर में कहीं पर भी चलेगा। तो जल्दी कीजिए, अभी इनरोल कीजिए और ह्यूज डिस्काउंट पाइए। चलिए फिर जल्दी से शुरू करते हैं। एक्सरसाइज नंबर टू है ये, ये मैं बताऊंगा और एक और पार्ट में बताऊंगा ये वाला। एक नया फाइल ले लेता हूं मैं यहाँ से, पार्ट नंबर ये रहेगा five N X section seven, से ओके टू it. Then आपको स्केच में जाना है और स्केच में जाने के बाद आप देख सकते हो ये हम लेफ्ट साइड से लेंगे, ठीक है। इधर से आपको लेफ्ट साइड सिलेक्शन करनी है। उसके बाद बस ये प्रोफाइल आपको बनानी है। यहाँ पर भी आप देख रहे हो कि ये डिस्टेंस इक्वल नहीं है, तो हमें यहाँ पर मिरर जो है वो नहीं लेना चाहिए, ठीक है। चलिए फिर शुरुआत करेंगे हम। एक इधर से मैं लाइन यहाँ से यहाँ लूँगा और यहाँ से यहाँ लूँगा, then middle mouse, middle mouse, ठीक है। टोटल हमारा 145 का है, तो आपको इसका जो लेंथ डालना है वो 145 mm डालना है और इसका टोटल 175 प्लस 25, 175, 175 प्लस 25 यानी 200 का आएगा ये हमारा। तो इस तरह से मैंने ले लिया है और यहाँ पर 145 जो है टोटल मिला के है, ठीक है। सो टेंशन नहीं लेना, हम लोगों का काम हो चुका है। ओके, अगली चीज़ क्या है, इधर फिलेट डालनी है, कितने की, 90 की फिलेट है। तो आप यहाँ से लो फिलेट 9090 एंड then इसको और इसको सेलेक्ट कीजिए, से फिनिश it. बाद में आपको ट्यूब ले लेना चाहिए, ठीक है। ट्यूब यहाँ पे आपका है, देखिए कितना लेना है। सो बाहर वाला कितना है, 97 है और अंदर वाला 65 है, तो यहाँ पर आपको 97 लेना है और यहाँ जो लेना है वो 65 लेना है और इसको हम सेलेक्ट करेंगे, से ओके टू it. इस तरह से मैंने पहला काम कर लिया। इसको आप चाहो तो हाइड कर सकते हो। ये हमारा पहला काम हो चुका है।
दूसरा काम क्या है, इसके ऊपर वाला बनाऊंगा। तो चलिए फिर यहाँ पे हमें स्केच, ओके, और हम इसको प्रोजेक्ट कर लेते हैं। दोनों को नहीं लेना है, एक को बाहर वाले को ले लीजिए या तो अंदर वाले को ले लीजिए, नो प्रॉब्लम। फिर बड़ा वाला सर्कल लेंगे, कितना डायमीटर है इसका, तो आप देख सकते हो 225, 225 इंटर। ठीक है, आप चाहो तो यहीं पर ही छोटा सर्कल ले सकते हैं, पीसीडी है ना, पीसीडी के लिए मैं यहीं पर ही एक सर्कल ले लूँगा। डायमीटर कितना है, ये 185 का है, तो 185 enter and middle mouse, middle mouse. आप इसको कंस्ट्रक्शन में कन्वर्ट कर दीजिए इस तरह से। एंड then what, आपको क्या करना है, एक सर्कल ले लेना है यहाँ पे, इस तरह से लूँगा मैं। डायमीटर कितना है भाई इसका, डायमीटर 20.5, तो 20.5 मिडिल माउस, मिडिल माउस। अब मैं इसको सेलेक्ट करता हूँ, इसके साथ कोइंसिडेंस, देन इसको पकड़ा और इसके साथ कोइंसिडेंस। ओके, अभी हम इसको करेंगे पैटर्न। यहाँ से आपको ले लेना है सर्कुलर पैटर्न। ओके, ये हमारा कितने का है, 8 का है, तो आपको यहाँ पर 8 डालना है और यहाँ डालना होगा 45 डिग्री, देन अप्लाई। ठीक है, एक ही झटके में हो गया, हमें डबल काम करने की ज़रूरत नहीं है। फिनिश कर देता हूँ। अभी हमें एक्सट्रूजन करनी है 25 में शायद, ये हम 0 ले लेंगे, चेक करेंगे कितना लेना है। तो ये आप देख सकते हो 25 नहीं 20 का है, 20 एम एम का हमें एक्सट्रूजन करनी है, 20 20 एंड प्रीव्यू, यहाँ से यूनाइट है एंड से ओके टू इट। ये हमारा पहला स्टेप हुआ। ठीक है, अभी दूसरा मैं यहाँ पर लूँगा, तो दूसरे में भी वैसे ही लेना है, आपको इधर जाना है, बस हमें क्या करना है, ये उसी तरीके से बना लेना है। यहाँ पर प्रोजेक्ट कर लेता हूँ फिर से, एंड देन आपको सर्कल लेना है। डायमीटर कितना है, 225 अगेन 225, एक और ले लेता हूँ 185 यहाँ से, ओके। देन ये हमारा कितना है, 20.5, 20.5 enter, middle mouse, middle mouse. ये टेंजेंसी नहीं चाहिए यार, नहीं तो गड़बड़ हो जाएगी फिर। ठीक है, इसको आप कंस्ट्रक्शन में ले लीजिए, इसको पकड़ के इसके साथ कोइंसिडेंट कर दीजिए, इसको पकड़ के इसके साथ हमें कोइंसिडेंट कर देना है, और फिर आप इसको सेलेक्ट करके यहाँ से इधर क्लिक कर देता हूँ and say okay to it, then finish it and then extrude. Select कीजिए रिवर्स डायरेक्शन में, यूनाइट, से ओके टू इट। ये देख लो हमारा दूसरा काम भी हो गया। अगला स्टेप क्या है, 145 ही लिया है क्या ये मैंने, मुझे समझ में थोड़ा सा 145, यस टॉप तक है टोटल हमारा। ओ no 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 no, one, ये 175 नहीं चाहिए, ये 150 का हमें चाहिए। जो 200 है ना ये हमारा ज़्यादा लंबा हो गया, मैंने गलत जगह से ले लिया है, ये हमारा 150 का होना चाहिए। So okay then finish it. ठीक है, ये देख लो अभी थोड़ा सा ये जो एक्सट्रूजन है वो हमारा गड़बड़ हो गया है। ओके, तो हमें जो फेस लेना है वो ज़रा गड़बड़ हो गया है। ओके, मैं इसको कैंसिल कर देता हूँ, इसको मैं डिलीट करता हूँ। ठीक है, फिर से मैं स्केच में जाता हूँ इधर से। ओके, हमने 50 mm ज़्यादा ले लिया था, इसकी वजह से वो तकलीफ़ हो रही थी, हमने ऊपर देखा ही नहीं, 150 का था, मैंने यहाँ से कैलकुलेट कर लिया था, I am sorry. ये 150 लेना है हम लोगों को, ठीक है ना, ये ओके देन 185। तो हमें क्या है, अच्छे से कॉन्शियस रहना है, अच्छे से पढ़ना है ड्राइंग को, है ना, चाहे कोई भी हो, गलती हो सकती है लेकिन उसको सुधारिए, है ना, नहीं तो गड़बड़ हो जाएगी फिर। ओके, नाउ इसको हम क्या करेंगे, कंस्ट्रक्शन में ले लेंगे। ओके फिनिश। उप्स, यहाँ पे हमें पैटर्न करना है, ये लिया मैंने पैटर्न सर्कुलर, देन उसी तरीके से हमें फिर से ले लेना है एंड देन फिनिश इट। अभी आपको एक्सट्रूजन लेनी है एंड देन फिल इट, यहाँ से 25 ले लेना है। ओके यस, इतना काम होने के बाद आप इसको हाइड कर दीजिए। ये अभी जाके ठीक ठाक लग रहा है, पहले ये 50 एम एम ज़्यादा लंबा लग रहा था, है कि नहीं? सो ध्यान रखिएगा इसको। ओके, अब हमें क्या करना है, सो देखिए यहाँ पर एक इस तरह से लेना है। ये आप कैसे ले सकते हो, तो मैंने बताया ना, ट्यूब, ट्यूब से ले सकते हैं। यहाँ बिल्कुल ज़ीरो कर दो और अगला स्टेप क्या है हमारा, इसका रेडियस 16, मतलब डायमीटर कितना होगा, 32 का होगा। तो आप ले लो ऐसे, और मैं इसको डायरेक्ट सेलेक्ट कर लेता हूँ, देन ओके कर दो। ये हमारा काम हो गया। नाउ यूनाइट, कोई परेशानी नहीं आएगी इसमें, ये देख लो, है ना। और जो थोड़ा थोड़ा ये जो दिख रहा है वो भी अभी गायब होने वाला है, सो डोंट वरी, ठीक है। कैसे गायब होगा, सो देखिए यहाँ पर हमारा काउंटर बोर है 86, डेप्थ 25 लेना है, तो आपको यहाँ पे दो सर्कल लेना है तो ले लो, नहीं तो आ, ये अलग से ले लूँगा पहले, इसको हम बाद में देखेंगे, इसको पहले बना लेता हूँ मैं। ये देखो सेवन, वन सेवेंटी फाइव का है प्लेन, हम्म, यहाँ से मुझे 175 ले लेना है, देन ओके 175, इसको सेलेक्ट करता हूँ, स्केच में जाइए, प्लेन को सेलेक्ट कीजिए, देन ओके, सर्कल लेता हूँ, यहाँ से आपको find out the centre point, यहाँ पे हमें मिलना चाहिए सेंटर, मिल गया, okay, arc centre. Total diameter देखिए 50 का है, आपको यहाँ 50 डालना चाहिए। फिनिश इट, सेलेक्ट करेंगे, एक्सट्रूजन में जाएंगे, अब रिवर्स कीजिए until next, unite, then okay. ठीक है, अगली स्टेप, अगला स्टेप क्या है सो देखेंगे। यहाँ पे हमें काउंटर बोर होल ले लेना है। सी यहाँ पर काउंटर बोर लेना है। ये देखिए हमारा 24 है, ये 28 है और ये हमारा 20 का है। तो ये मैं लेता हूँ 24, ये लिया 28 और ये लेता हूँ 20, एंड देन यहाँ से आपको, ओ my God, ये क्या है भाई, ये है हमारा 24, डेप्थ 28 और ये 20। ओके, प्रीव्यू कर लो यार, तब आएगा सही से। हाँ सही आया, ठीक है। अब देखिए इधर से भी आप एक काउंटर बोर ले सकते हो, 86 डेप्थ 25 का, यानी डायरेक्ट आप होल भी ले लेंगे तो भी चलेगा। 86 और यहाँ आपको वैल्यू लेना है 25 एंड देन ओके। तो डेप्थ हमारा ले नहीं रहा है क्योंकि ऑलरेडी वहाँ पर क्या है, एक होल है, इसलिए वो ले नहीं रहा था। हमें 86 का ले लेना है पूरा एक सर्कल। यहाँ से हम 86 का ले लेते हैं and finish it. And then what, आपको ये 25 एम एम तक अंदर जाना है, ठीक है। यहाँ आपको सब्ट्रैक्ट कर देनी है एंड से ओके टू इट। और ये लगता है हमारा कुछ गड़बड़ी आ गई है इसमें, ठीक है, नो प्रॉब्लम। अभी मैं इसको पकड़ता हूँ और एक्सट्रूजन में जाता हूँ, reverse the direction, subtract, से ओके टू इट। ये देखो हमारा काम हो चुका है, बट आई थिंक यहाँ पर थोड़ा सा ये आ गया है क्योंकि पता है ये हमारा ये ट्यूब से नहीं लेना चाहिए, ठीक है। यहाँ पर ये ट्यूब से हमारा फेल हो रहा है थोड़ा सा। ये देखो इसका मटेरियल यहाँ पर आ रहा है, तो इसका हमें ध्यान रखना पड़ेगा यहाँ पर, ठीक है। तो आपको क्या करना चाहिए, फिर नॉर्मली सर्कल का वन फोर्थ लेके इसको कट स्वीप करना पड़ेगा, स्वीप अलोंग गाइड, ठीक है। तो आप वो कर लेना, मैंने ऐसा बताया है, ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं पड़ रहा, बट है थोड़ा सा इसका देखो थोड़ा सा ये पोर्शन आया हुआ है, तो ये हमें नहीं चाहिए एक्चुअली, ठीक है। पच्चीस ही लिया है ना मैंने यहाँ पर, एक्सट्रूजन पच्चीस लिया है, ओके ठीक है। ये बनके तैयार हो चुका है बस, और हमें इसको ट्यूब यहाँ पर हमें कैंसिल कर देना चाहिए। अब मैं आपको बताता हूँ उसको कैसे लेंगे। सो ये लिया, ये लिया, और यहाँ से आपको क्या करना है, आ, पहले तो आप इसको क्या कीजिए, प्रोजेक्ट कीजिए। किसको प्रोजेक्ट करना है, इसको प्रोजेक्ट करना है, इसको, एंड से okay to it, right click orient कर देता हूँ। अब मैं आर्क लेना चाहता हूँ सेंटर वाला, यहाँ से ऐसा एंड then ऐसा, middle mouse, middle mouse, okay. Radius हमें कितना लेना है, सिक्स का लेना है, ठीक है, सो सॉरी सिक्सटीन का लेना है, तो सिक्सटीन रेडियस ले लेता हूँ, मिडिल माउस। अब इसको पकड़ेंगे और इसको पकड़ेंगे, हॉरिजॉन्टली हमें अलाइन कर देना है, और इसको पकड़िए और इसको पकड़िए, हमें वर्टिकली अलाइन कर देना है, और यहाँ से यहाँ तक, देन यहाँ तक, मिडिल माउस, मिडिल माउस, आपको ऐसा कुछ लेना पड़ेगा, ठीक है, तब जाके होगा हमारा परफेक्ट, नहीं तो वहाँ पर छोटा सा। अब देखिए स्वीप अलोंग गाइड का इस्तेमाल करेंगे। ये लिया मैंने सेक्शन, ये लिया मैंने कर्व, और ऑफसेट वगैरह कुछ भी नहीं चाहिए, सॉलिड लेता हूँ मैं। Can not create sweep geometry, then revolve भी कर सकते हैं हम लोग, अगर ये नहीं हो रहा है तो आप रिवॉल्व कर लो। एंड सी what, आपको वेक्टर सेलेक्ट करना है, ये एक्स वाला, एंड then यहाँ से आपको ले लेना है यूनाइट में, देन ओके टू इट. अब आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, ठीक है, बाहर से भी अंदर से भी, ठीक है, ओके। तो ये हमारा पार्ट हो गया कंप्लीट, ठीक। सेलेक्ट करता हूँ मैं और यहाँ से मैं फिलेट ले लेता हूँ 0.1 का, से ओके टू इट, और व्यू में जाके ट्रू शेडिंग ले लो, एंड uh, जो भी है ग्रिड वगैरह ऑफ कर देता हूँ मैं, इस तरह का मैंने ले लिया। ये हमारा पहला पार्ट हो गया, ठीक है। सी थोड़ा बहुत गलतियाँ होगी, प्रैक्टिस कीजिए तब जाके आपको पता चलेगा कि एग्जैक्टली हम लोग कहाँ पर गलती कर रहे हैं, ठीक है।
ओके, तो ये एक पार्ट हो गया हमारा फिनिश, इसको हम सेव कर देंगे, मॉडल नंबर फाइव, से ओके टू इट। अभी हम जाएंगे दूसरे पार्ट में। ये देख लो, ये हमारा है ब्लोअर असेंबली और इसमें जो डायमेंशंस लिया गया है वो इंचेज में लिया गया है। देख लो आप यहाँ पर इंच में, ये NX के बुक में आपको नहीं मिलेगा, तो असेंबली में मैं आपको बताने वाला हूँ। असेंबली में मैं आपको इसके बारे में बताऊंगा, पूरे पार्ट्स को बताऊंगा, देन असेंबली भी बताऊंगा, ठीक है। तो ये इंचेज में लेना है हमारा, तो इसको मैं सेव करके दूसरा पार्ट ले लेता हूँ। फाइल, यहाँ आपको बस यूनिट इंचेज में रखना है, मॉडल नंबर सिक्स, ओके। सी अभी हम इसको बनाएंगे। ये पूरे पैरामीटर्स को अच्छे से समझिए। अभी मैं स्केच में जाता हूँ, ये लिया एंड then ओके किया। आर्क ले लेता हूँ सेंटर वाला, यहाँ से ऐसा एंड देन ऐसा, मिडिल माउस मिडिल माउस। आप इसको सेलेक्ट कीजिए, इसको सेलेक्ट कीजिए, देन हॉरिजॉन्टल, इसको सेलेक्ट करके यहाँ से ऐसा कुछ। रेडियस सिक्स का लेना है, सिक्स ले लीजिए, सिक्स इंचेज एक्चुअली है ये, नॉट मिलीमीटर, ठीक है, बड़ा रहेगा ये। आप एक लाइन ले सकते हैं यहाँ से यहाँ तक, middle mouse, finish it. Extrusion करेंगे, यहाँ से आपको लेना है रीजन बाउंड्री कर्व। टोटल हमारा एट इंच का है, तो आपको एक साइड जो है वो फोर इंच लेना चाहिए एंड इसको हम कर देंगे सिमेट्रिक, ओके। ये हमारा हुआ पहला काम, हाइड कर देता हूँ। दूसरा काम क्या है, देखिए यहाँ से हमें एक कर्व लेना है, तो आप स्केच में जाइए, इसको सेंटर वाला प्लेन को सेलेक्ट करना है, याद रखिएगा, साइड वाला नहीं। आर्क ले लेता हूं मैं, थ्री पॉइंट आर्क, यहाँ से शुरुआत करेंगे कुछ इस तरह से, मिडिल माउस, एक लाइन लेंगे यहाँ से यहाँ, मिडिल माउस, इसको आप हॉरिजॉन्टल कर दो, ठीक है। इसका जो रेडियस है वो है दस इंच का, तो आपको यहाँ पर दस इंच डालना होगा, ओके। इसके साथ ये टेंजेंट भी होना चाहिए और कोइंसिडेंट भी होना चाहिए, रिमेंबर दैट. अगला स्टेप है एट पॉइंट फिफ्टीन इंचेज यहाँ तक लेना है, तो हमें क्या करना होगा, इसके सेंटर से यहाँ तक एट पॉइंट फिफ्टीन इंच लेना पड़ेगा। ये पहला स्टेप हो जाएगा हमारा, से close to it, finish it. अब मुझे यहाँ पर एक प्लेन लेना है। अभी आपको इस कर्व पे सेलेक्ट करके वन सेकेंड, ये देखो ऑटोमेटिक आ गया हमारा, नहीं तो फिर से लेंगे हम ज़रा सा, इस पॉइंट को हमें सेलेक्ट कर लेना है, दैट्स इट. अब मैं इस प्लेन पे एक स्केच बनाने वाला हूँ। कौन सा स्केच होगा वो, तो ये देखिए यहाँ सेक्शन दिया गया है ए ए, यहाँ पर भी है ए ए, यानी 5.75 बाय 4.2 एक रेक्टेंगल लेना चाहिए हम लोगों को। सेंटर वाला चलेगा, नो इश्यू। इस तरह से हम कर लेते हैं मिडिल माउस। 5.75, 5.75 इंचेस एंड ये हमारा 4.2 इंचेस।
ओके, अगला स्टेप क्या होगा, सो देखिए इसका हमें क्या करना है, इस पॉइंट को लेना है और इसके मिड को लेना है और कोइंसिडेंट कर देना है। ये हमारा हो गया फिनिश। अब हमें क्या करना है, इसको स्वीप अलोंग गाइड करना है, ये हमें लेना है और इसको कनेक्टेड, ये you can see and curve इसको। याद रखिए यहाँ पर ध्यान से ऑफसेट वगैरह कुछ भी नहीं डालना, कोई भी ऑफसेट हमें नहीं डालना है, पहला दूसरा कुछ भी नहीं, सी, ठीक है। ओके, now what, आप इसको यूनाइट कर सकते हो, इसको इसको, ठीक है। यहाँ पर देखिए प्रॉपरली हमारा हो रहा है सब कुछ। अभी मैं ज़रा सा फिलेट एज ए ट्रायल ले रहा हूँ, अभी नहीं डालना है फिलेट हमें, अभी हमें यहाँ पर फिलेट डालना ही नहीं है, आ रहा है, ठीक है, कोई बात नहीं। इंश्योर हो रहा था ये शार्प है कि नहीं। अगला स्टेप क्या है, सो देखिए यहाँ से हमें इस तरह से लेना है, ये टेंजेंट में आना चाहिए, तो आपको एक और प्लेन की ज़रूरत होगी यहाँ पे 5.75 में, तो यहाँ पर आपको 5.75 इंटर, उप्स, यहाँ पे आपको क्या करना है, 5.5.75, okay, sketch and plane, then okay. ये हमारा कैसा आ रहा है, हमें ऐसा नहीं चाहिए, हमें इसको ऐसे लेना है, उप्स, यहाँ पे आपको मॉडलिंग में जाना है और स्केच में जाना है, फिर आप इसको सेलेक्ट कीजिए, देन ओके। इसका ख्याल रखना है, कभी-कभी हैंग भी होता है तो आप इसको क्लोज करके फिर से स्टार्ट कीजिए। अब देखिए यहाँ पर 7.25, 5.25 का एक और रेक्टेंगल हमें चाहिए, सेंटर वाला ले लो, और यहाँ से हमें क्या करना होगा, 7.25, इसका टोटल लेंथ 7.25, 7.25 बाय 5.25। आप इस लाइन को भी ले सकते हैं 5.25 एंड देन ओके। अब पहला काम तो ये कीजिए, इसको जो है वो हमें इस लाइन के साथ कोलिनियर करना है, ओके, ये ध्यान में रखना है। अगली चीज़ क्या है, सिमेट्रिक करना होगा। जैसे इसको लिया, इसको लिया और यहाँ से आपको इधर सेलेक्ट कर लेना है। ये हमारा पहला काम हो गया। ये देखो बिल्कुल बराबर आना चाहिए, अगर आप साइड से देखते हो तो भी ये देखो इसका जो टॉप है उस रेक्टेंगल के टॉप में आना चाहिए, ठीक है। अगला स्टेप क्या होगा, इसमें हमें गाइड्स ऐड करने होंगे। गाइड्स कैसे ऐड करना है, यहाँ से आपको बीच वाला प्लेन, देन से ओके टू इट, अब आपको एक सिंपल सा लाइन ले लेना है, यहाँ से पकड़ के इसके मिड पॉइंट तक ले लीजिए। एंड देखो ये हमारा क्या हो गया है, ये पूरी तरह से कोइंसिडेंट नहीं हुआ, ये हमारा हिल रहा है, तो आपको इसका ध्यान रखना है। उप्स, यहाँ से यहाँ तक आपको लेना है कोइंसिडेंट। ओके, नहीं जा रहा, तो यहाँ पर आप डिस्टेंस डाल दो फाइव पॉइंट सेवेंटी फाइव का फाइव, यहाँ पर आप ले लो five point seven five, five point seven five. फिर से लेता हूँ मैं इसको, डिलीट करता हूँ ज़रा, फिनिश करता हूँ। प्लेन को हाइड कर दिया। अभी मैं स्केच में जाऊँगा फिर से and say okay to it. थोड़ा हैंग होता है सॉफ्टवेयर, है ना, कभी-कभी, तो इस वजह से थोड़ी दिक्कत भी आ सकती है हम लोगों को। एक सिंपल सा लाइन ले लेना है, यहाँ से पकड़ के यहाँ तक। देखिए अभी ये पूरी तरह से कोइंसिडेंट हो गया। फिनिश करूँगा फिर से एक बार और हमें ले लेना है। कभी-कभी फास्ट में लेने लगता हूँ तो सॉफ्टवेयर ही लटक जाता है। आर्क ले लेना है यहाँ से, इस पॉइंट से इस पॉइंट तक, and here you can see ये टेंजेंसी हमारा मेंटेन है, बराबर हो गया। बस इतना ही करना है। अब आपको तो पता ही है कि अगला स्टेप क्या होगा, ये स्वैप्ट लेना है। याद रखिए अभी मैं इसको सेलेक्ट करता हूँ, ऐड न्यू सेट, फिर इसको सेलेक्ट किया, गाइड ले लो, एक ये ले लो एंड ऐड न्यू सेट। अभी यहाँ पर आपको दूसरा लेना है, ये वाला लेना है, you can see here. और याद रखिए यहाँ पर आपको प्रिजर्व शेप को ऑन करना ज़रूरी होगा, क्योंकि ये एज टू एज शार्प आना चाहिए। ठीक है, ये देख लीजिए हमारा बन के तैयार हो चुका है। ये एग्जाम्पल मैंने क्यों लिया, क्योंकि इस चैप्टर में मैंने टूल्स बताए थे, इसलिए आपको मैंने ये बताया। अभी आपको हाइड कर देना है जितने भी फालतू के स्केचेज हैं ये सब, और कर्व भी चाहो तो हाइड कर सकते हो यहाँ से, डेटम प्लेन्स भी चाहो तो हाइड कर सकते हो, स्केचेज हाइड करना हाइड कर दो एंड से ओके टू it. अब जाके यूनाइट कर लेते हैं, एक तो ये हो गया और ये हो गया, ये हमारा इतना काम हो चुका है। ये देखिए जैसा चाहिए था वैसे ही मिल चुका है हमें। ठीक है, अब हमें फिलेट डालनी है। ये देखिए 1.5 इंचेस का फिलेट है, तो आपको यहाँ से लेना है 1.5 इंचेस, एंटर, एंड then इसको चारों को ले लेना है हम लोगों को। ठीक है, यहाँ से हम लोगों को चारों को ले लेना है। ये हमारा क्यों नहीं आ रहा, ये भी आना चाहिए। Let's Select it carefully. इसको ले लेता हूँ मैं, इसको लिया, देन इसको, देन इसको। ओके, केयरफुल रहिएगा ज़रा। तो यहाँ पर आपको 1.5 लेना है और इंटर करनी है। ओके, ये देख लो हमारा काम हो चुका है। अगला स्टेप क्या होगा, सो देखिए यहाँ पर देखिए 0.5 mm का फिलेट है, तो यहाँ से भी आपको ये 1 हटा देना है और इंटर करनी है। अभी मैं इस एज को सेलेक्ट कर लेता हूँ, देन ओके कर देता हूँ। ये देख लो हमारा इतना सारा काम होने के बाद हमें क्या करना है, अभी शेल करनी है। 0.25 में शेल करनी है। तो हमने शेल टूल देखा है, 0.25 ऑलरेडी टेकन। अभी मुझे यहाँ से पहला वाला ऑप्शन लेके इसको और इसको दोनों को सेलेक्ट कर लेनी है। सो, सो हमारा ये काम हो गया। देख लो इतना होने के बाद आपको और क्या करनी है, यहाँ पे ये कटआउट करने हैं, ठीक है। तो आप चाहो तो यहाँ से मैं इस फेस को सेलेक्ट करके ओके दो सर्कल ले लेता हूँ, इधर से ऐसा और इधर से ऐसा, मिडिल माउस ये लेता हूँ 4.875, यानी इसका रेडियस है 4.875। यहाँ पर अगर रेडियस डालनी है तो आपको यहाँ पे रेडियस सेलेक्ट करनी चाहिए 4.875। ओके ओके, और इसका कितना है रेडियस 1.5, मतलब यहाँ पर डायमीटर अगर 3 भी डाल देंगे तो भी चलेगा। Finish it. Okay, now see extrusion लूँगा मैं। ये जो है, ये जो है मेरा, ये टोटल जो है हमारा 0.25 रहेगा, 0.25 इंचेस। और ये मैं सब्सट्रैक्ट कर देता हूँ, देन अप्लाई एंड देन इसको लेता हूँ मैं फ्लिप द डायरेक्शन, और 8 इंच का लेना है मुझे क्योंकि पीछे साइड वो है, कट करना है हमें। ये देख लीजिए इस तरह का कटआउट हो चुका है। अब इसको हाइड कर सकते हो, ठीक है। ये स्टेप के अलावा अगर आपने कोई भी स्टेप फॉलो किया तो गड़बड़ हो सकती है, तो just remember the steps what I am taking here. Okay, अब ये नीचे का काम करना है, तो स्केच में जाता हूँ और इस तरह से हमें एक रेक्टेंगल लेनी चाहिए, इस तरह से मिडिल माउस, थोड़ा बहुत मैं इसको पकड़ता हूँ और यहाँ से इसको पकड़ा, कोलिनियर कर दो। सिमेट्रिक करना ज़रूरी होगी, ठीक है। आप इसको सेलेक्ट कीजिए, देन इसको सेलेक्ट कीजिए, देन इसको सेलेक्ट कीजिए। ओके, टोटल लेंथ इसका 15 इंच का है और ये हमारा है 0.40 इंचेस, तो आपको ये टोटल 15 इंच लेना है।
बिल्कुल मैं स्लो मोशन में बता रहा हूँ, कोई दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। And then this is forty point forty, sorry zero point four inches. Next step क्या है भाई, हमें इसको करना होगा प्रोजेक्ट, इसको हमें प्रोजेक्ट करना है। ये लिया and then okay finish it. अभी एक्सट्रूजन लेना है। कई लोग क्या करते हैं, ये टॉप वाला प्लेन से बनाते हैं, गलत हो जाएगा वो, याद रखिएगा, इसको नहीं लेना है वैसे, ठीक है। साइड से बनाना है, यूनाइट कर देता हूँ। ओके, उप्स, ये हमारे फोर लेना है, फोर, तब जाके हमारा ये सही आएगा। ओके, अब हमें क्या करना है भाई, होल लेना है, होल होल यहाँ से हमको होल लेना है। कितना डायमीटर है ये देखिए 0.41 डायमीटर है। आप यहाँ पे डायमीटर लीजिए 0 पॉइंट यानी 0.41 ले सकते हैं, ठीक है। डेप्थ जो है अनटिल नेक्स्ट, और यहाँ पर मैं सेलेक्ट करूँगा मिडिल माउस, एक ही पॉइंट चाहिए हमें, क्लोज कर देंगे। अब देखिए यहाँ पे हमें 0.75 और ये हमारा वन इंच का लेना है, यहाँ से यहाँ तक हमें लेना है वन इंच का। ओके, यहाँ से यहाँ तक 0.75, 0.75 एंटर, फिनिश इट। ये हो चुका, फिनिश इट। अब आपको पैटर्न लेना है, फीचर लिया, वेक्टर मैं इधर ले लेता हूँ, यहाँ पर हमें चार चाहिए, देख सकते हो, और बीच का गैप हमारा टू एम एम का है, यहाँ से आपको टू इंच का लेना है, टू एम एम नहीं सॉरी, और डायरेक्शन टू लेना है। इसको हम फ्लिप कर सकते हैं, यहाँ पर आएगा कितना, थर्टीन पॉइंट फाइव आएगा। क्यों? टोटल डिस्टेंस हमारा फिफ्टीन है, ज़ीरो पॉइंट सेवन फाइव इधर, ज़ीरो पॉइंट सेवन फाइव इधर, यानी वन पॉइंट फाइव माइनस हो जाएगा, तो टोटल हो जाएगा thirteen point five, thirteen point five inches, and say okay to it. And now we have done it. ये देखिए हमारा पूरा का पूरा काम हो चुका है, ठीक है ना। अब यहाँ पर मैं क्या कर लेता हूँ, सबको सेलेक्ट करता हूँ ऐसे, zero point point zero one inch का यहाँ पर ले लेना है। इसको स्टॉप कर देता हूँ मैं, ये सही रहेगा। And then apply, then okay, zero point zero inch का ले लिया मैंने। आप चाहें तो यहाँ पर कैंसिल भी कर सकते हैं, क्योंकि बहुत जगहों पर हो सकता है ये हमारा काम ना करे। पैच बीच हटाओ, ओके करता हूँ मैं। अब जाके मे बी ये आ सकता है, I am not sure, yes using okay, ठीक है, कैंसिल करता हूँ मैं इसको। सो, इस तरह से हमारा ये पार्ट बनके हो गया तैयार। व्यू में जाइए, ट्रू शेडिंग में जाइए and apply some attractive materials to this object. Okay, now see green.
ठीक है, तो ये हमारा ब्लोअर का अपर हाउसिंग रहा। ठीक है, हम्म, ये हो चुका है। आप इसको सेव कर सकते हो, कंट्रोल एस कर दीजिए, नहीं तो आप यहाँ से भी सेव कर सकते हैं। ठीक है, आई होप ये दोनों को दोनों पार्ट आपको अच्छे से समझ में आया होगा। मिलेंगे फिर अगले सेशन में नेक्स्ट ट्यूटोरियल्स के साथ। Thank you for this session, thanks for joining Digital CADD Solutions. Bye bye, good day and take care.